मूवी के स्टार्ट में हम एक घर को देखते हैं जहां पर एक कार रुकती है। उस कार में से एक आदमी निकलता है जिसका नाम डेविड होता है, जो कि पूरी मूवी का मेन कैरेक्टर होता है। अब हमें यहाँ पता चलता है कि उसने अपनी वाइफ से रिसेंटली डिवोर्स लिया है और उसने ही इस घर को अभी परचेज किया है। यहाँ उसकी हेल्प करने के लिए उसकी बेटी जेसिका भी आई हुई थी, क्योंकि डेविड की लाइफ कुछ ठीक नहीं चल रही थी, जिसकी वजह से वो काफी परेशान था और उसकी बेटी उसे रिलैक्स और सिंपैथी देने के लिए यहाँ आई थी। अब क्योंकि इस घर को खरीदने में ही उसके सारे पैसे खर्च हो गए थे, तो उसके पास अब कोई पैसे ही नहीं थे जिससे वो और कुछ खरीद सके। थोड़ी देर बाद जेसिका और डेविड पूरे घर को एक्सप्लोर करने लगते हैं और तब डेविड को एक रूम दिखता है जिसके नीचे कुछ पैसे पड़े हुए थे। ये देखकर डेविड जल्दी से उन पैसों को उठा लेता है और सोचने लगता है कि ये पैसे यहाँ आए कैसे, लेकिन वो उन बातों को इग्नोर करके उन पैसों को रख लेता है। थोड़ा और एक्सप्लोर करने पर उन्हें पता लगता है कि उनसे पहले जो घर के ओनर थे वो अपना सारा कीमती सामान और सारी एक्सपेंसिव चीजें वहीं छोड़ गए थे, जिसमें फ्रिज, ओवन जैसी चीजें थी। डेविड को यहाँ लगता है कि शायद वो जल्दी में होंगे, इसलिए वो अपना सारा सामान यहीं पर भूल गए। अब रात हो गई होती है और वो डिनर कर रहे होते हैं, जहां वो बातें भी कर रहे होते हैं, जिनसे हमें पता चलता है कि उन्हें पैसों की बहुत ज़रूरत है। डेविड जेसिका को बताता है कि मेरी बहुत जल्द प्रमोशन होने वाली है, जिससे सब कुछ ठीक हो जाएगा और हमारी जो पैसों की कमी है वो भी पूरी हो जाएगी। इसके बाद जेसिका अपने घर चली जाती है और डेविड भी अपने रूम में सो जाता है। नेक्स्ट डे डेविड के घर एक कंस्ट्रक्टर आता है जिसे डेविड ने अपने backyard ठीक करने के लिए बुलाया था। तब वो कंस्ट्रक्टर सब कुछ चेक करने के बाद उसे कहता है कि मैं अपनी टीम के साथ आऊंगा। फिर उसके बाद डेविड का फ्रेंड भी उसे मिलने आता है, जहां वो दोनों बातें करते हैं, ड्रिंक पीते हैं और काफी इंजॉय करते हैं। और उसके फ्रेंड के जाने के बाद डेविड अपने काम में लग जाता है। अब डेविड backyard को एक्सप्लोर करता है और वहां पर जमीन खोदने लगता है, जहां उसे एक बहुत बड़ा बॉक्स मिलता है। फिर डेविड उस पर से मिट्टी हटाता है और बॉक्स को ओपन करने पर उसे बहुत सारा पैसा मिलता है, लेकिन उसके साथ उसे एक बूढ़े आदमी की डेड बॉडी भी मिलती है। ये देखकर डेविड काफी घबरा जाता है, लेकिन अपने आप को संभाल लेता है क्योंकि उसे उस पैसों की लालच आ गई होती है। अब वो उन सारे पैसों को उठाकर अपने घर ले आता है और चेक करने पर उसे पता चलता है कि सारे नोट असली हैं। इसलिए ये देखकर डेविड काफी खुश हो जाता है, लेकिन साथ साथ उसे ये सारी सिचुएशन समझ भी नहीं आ रही थी। अब क्योंकि उसने एक डेड बॉडी भी देखी थी तो वो सोचता है कि मुझे पुलिस को इन्फॉर्म करना चाहिए, लेकिन तभी वो सोचता है कि अगर उसने पुलिस को बताया तो वो सारे पैसे भी चले जाएंगे, इसलिए वो ऐसा नहीं करता। फिर थोड़ी देर बाद वो जाकर सो जाता है, लेकिन तभी आधी रात को उसे किसी की आवाज आती है जिससे कोई घर में चल रहा हो, लेकिन चेक करने पर उसे कोई नहीं मिलता। नेक्स्ट डे डेविड अपने ऑफिस जाता है, जहां पर वो अपने फ्रेंड से उन पैसों के बारे में पूछता है और उसे कहता है कि मेरे अंकल के पास दो मिलियन डॉलर्स हैं, तो क्या मैं उन पैसों को बैंक में जमा करा सकता हूँ? जिस पर उसका फ्रेंड उसे मना करता है कि ऐसा करने पर सभी लोग तुमसे पूछेंगे कि पैसे कहाँ से आए।
अब ये सुनकर डेविड सोचता है कि उसे पैसे छुपा कर रखने होंगे और उसे ये भी नहीं पता होता कि वो पैसे हैं कितने। तो यहाँ पर वो डिसाइड करता है कि सबसे पहले मैं उन पैसों को काउंट करूंगा और घर जाकर वो सबसे पहले उन पैसों को गिनने लगता है। अब यहाँ उसे पता चलता है कि ये दो नहीं बल्कि पूरे तीन मिलियन डॉलर्स हैं, जो ऑलमोस्ट बाईस करोड़ रुपए बनते हैं। डेविड ये देखकर बहुत खुश होता है क्योंकि उसे अपनी सोच से बढ़कर मिल गया था। इसके बाद वो उन पैसों को उसी रूम के पास रख देता है जहां उसे मूवी के स्टार्ट में डोर के पास कुछ पैसे मिले थे। अब वो खुद को समझाने की कोशिश करता है कि वो जो कुछ कर रहा है बिल्कुल ठीक कर रहा है, लेकिन कुछ पॉजिटिव थिंकिंग भी उसे आती है कि क्या पता उस बूढ़े आदमी की फैमिली उसे ढूंढ रही हो, इसलिए मुझे पुलिस को इन्फॉर्म कर देना चाहिए। लेकिन उसकी नेगेटिव साइड उससे कहती है कि क्या पता ये एक चोर था और क्या पता उसने ये पैसे चोरी किए हो, इसीलिए मुझे रिलैक्स रहना चाहिए और इन पैसों को अपने पास रखना चाहिए। अब यहाँ ऑब्वियसली जो उसकी नेगेटिव थिंकिंग होती है वो जीत जाती है। अब ये सब सोचने के बाद डेविड फिर से सोने चला जाता है, लेकिन कुछ देर बाद उसकी आंख फिर खुल जाती है क्योंकि उसे इस बार ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई उसके घर में चल रहा हो, इसलिए वो एक बास्केटबॉल बैट लेकर किचन में जाता है जहां उसे अपना बैकयार्ड डोर खुला हुआ मिलता है, लेकिन चेक करने पर उसे वहां कोई नहीं मिलता। अब डेविड इसे अपनी इमेजिनेशन समझकर कॉफी पीने लगता है, लेकिन तभी अचानक से वहां एक बिल्ली आ जाती है जिसकी वजह से डेविड के हाथ से वो कप गिर जाता है और टूट जाता है और वो थोड़ा डर भी जाता है। इसलिए वो उन पैसों को फिर से चेक करने जाता है जहां पर वो पैसे बिल्कुल सही होते हैं। डेविड जब फिर से सोने के लिए लाइट्स ऑफ करता है तभी उसे वहां उसके विंडो पर उस बूढ़े आदमी का घोस्ट दिखता है, जिसे देखकर डेविड बहुत डर जाता है और जल्दी से बैकयार्ड में जाता है जहां वो देखता है कि उसने उस बॉक्स पर मिट्टी नहीं डाली है। तब उस बॉक्स को दोबारा खोलने पर वो बूढ़ा आदमी उसे वहीं पर मिलता है, लेकिन उसके पैरों में मिट्टी थी, जिसे देखकर डेविड को थोड़ा शक होता है कि कहीं वो आदमी जिंदा तो नहीं है। इसलिए वो फिर से उस बूढ़े आदमी को चेक करता है, लेकिन वो आदमी सच में मरा हुआ था। अब डेविड सोने चला जाता है। अब इस सारी सिचुएशन की वजह से डेविड को अपनी जॉब में जरा सा भी ध्यान नहीं लगता, जिसे देखकर उसका बॉस भी उससे नाराज हो जाता है, उसकी प्रमोशन भी कंफर्म नहीं होती। फिर नेक्स्ट सीन में जब डेविड अपने घर आता है तब वो वहाँ किसी के फुटप्रिंट्स देखता है और सोचता है कि शायद ये मेरे ही फुटप्रिंट्स हों, लेकिन चेक करने पर उसे पता चलता है कि फुटप्रिंट्स उसके नहीं बल्कि किसी और के हैं। फिर उसे लगता है कि शायद मेरे घर में चोर घुस आया हो, इसलिए वो फिर से पैसों को चेक करता है। उस बार भी पैसे सही पड़े होते हैं। इसके बाद वो डिसाइड करता है कि इन पैसों के बारे में वो अपनी बेटी जेसिका को बताएगा, इसलिए वो उसे कॉल करके मिलने के लिए कहता है। लेकिन जब वो दोनों मिलते हैं तब डेविड सोचता है कि अगर मैंने पैसों के बारे में जेसिका को बता दिया तो क्या गारंटी है कि ये किसी और को नहीं बताएगी, इसलिए डेविड उसे नहीं बताता और उसे इधर उधर की बातें करता है और वापस घर आ जाता है। अब डेविड दिन रात उन पैसों के बारे में ही सोचता रहता है। फिर हम देखते हैं कि सोने से पहले जब डेविड ब्रश करने जाता है तब उसे ऐसा फील होता है कि जैसे उसकी बैकयार्ड में कोई घूम रहा है। अब पहले तो वो विंडो से देखता है तब उसे कोई नहीं दिखता, लेकिन फिर से देखने पर उसे ट्री के ब्रांचेस हिलते हुए दिखते हैं और ये देखकर वो काफी डर जाता है और वो डिसाइड करता है कि वो इन पैसों को वापस से बॉक्स में रख देगा और उस बॉक्स को दफना देगा, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि वो बूढ़ा आदमी इन पैसों की वजह से उसे परेशान कर रहा था। अब डेविड उन पैसों को उस बॉक्स में डालकर क्लोज कर देता है। नेक्स्ट डे अभी भी डेविड सुकून से बैठने वाला नहीं था और उसे इस रूम का ख्याल आता है जहां बाहर से उसे वो पैसे मिले थे। इसके बाद डेविड उस रूम को ओपन करने की कोशिश करता है, बट उस रूम का डोर लॉक था। तब वो सोचता है कि शायद इसकी चाबी उस बूढ़े आदमी के पास होगी और इसलिए वो नेक्स्ट डे फिर से उस बॉक्स को ओपन करता है और उस आदमी को चेक करने लगता है जिसके पास उसे वो चाबी और वॉलेट मिलते हैं, और ये चाबी सच में उसी रूम की डोर की होती है। इसके बाद जब डेविड रात को सोने जाता है तभी वो बूढ़ा आदमी खुद बाहर आता है और डरावनी आवाज में उसे कहता है हेलो, और तभी डेविड की आंख खुल जाती है, जिससे हमें ये पता चलता है कि ये उसका ड्रीम था। अब ये सारी सिचुएशन की वजह से डेविड बहुत परेशान हो जाता है और अपने पूरे घर में कैमरास फिक्स करवाने का सोचता है। इसलिए वो उन्हीं पैसों में से कुछ पैसे ले लेता है और एक शॉप पर कैमरा खरीद लेता है। इसके बाद वो उन कैमरास को पूरे घर में लगा देता है और डेविड उस सीक्रेट डोर को खोलता है जहां उसे एक बेसमेंट दिखती है और चेक करने पर वहां उसे कोई लंबी सी चीज रैप हुई मिलती है। जब वो उस पर से मिट्टी हटाता है तब उसे एक छोटे बच्चे की डेड बॉडी मिलती है और इस तरह की वहां पर पांच और डेड बॉडीज भी पड़ी हुई थी। ये देखकर डेविड बहुत घबरा जाता है और ऊपर आकर पुलिस को कॉल करने की कोशिश करता है, लेकिन फिर से वो यही सोचता है कि वो उन पैसों को खो देगा, इसलिए वो वहां से जाकर सो जाता है। अब आधी रात को उसे फिर से किसी के चलने की आवाज आती है, लेकिन अब क्योंकि उसके घर में कैमराज लगे हुए थे इसलिए वो अब जल्दी उठकर उन कैमराज की रिकॉर्डिंग देखता है, जहाँ पर उसे वही बूढ़ा आदमी दिखता है जो कि उसके बेसमेंट के दरवाजे के पास खड़ा हुआ था। अब डेविड को भरोसा हो गया था कि ये सब कुछ वो बूढ़ा आदमी ही कर रहा है और डेविड उसे मारने के लिए वहां जाता है, लेकिन वो आदमी वहां नहीं होता। फिर डेविड backyard में जाने लगता है कि तभी अचानक से उसके पैर में वही टूटा हुआ कप लग जाता है, लेकिन फिर भी वो उस बॉक्स के पास पहुंच जाता है। अब जैसे ही वो बॉक्स खोलता है तब उसे वो बूढ़ा आदमी वहीं लेटे हुए मिलता है और डेविड उसे गुस्से में पकड़ के उससे कहता है कि मेरे साथ प्रैंक करना बंद करो और अपना ड्रामा बंद कर दो, मैं जानता हूँ तुम जिंदा हो। इसके बाद डेविड उस बूढ़े आदमी को उठने के लिए कहता है, लेकिन वो बूढ़ा आदमी तो मरा हुआ था। अब क्योंकि डेविड ने अपना होश बिल्कुल खो दिया था इसलिए वो वहीं बेहोश हो जाता है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग जब उसकी आंख खुलती है तब वो खुद को उसी बूढ़े आदमी के पास पाता है और वो जल्दी से अपने घर के अंदर जाता है और रेडी होकर ऑफिस के पास निकलता है। लेकिन जब वो अपनी कार में बैठता है तब उसे वो डेड मैन अपने पास आते हुए दिखता है। तब डेविड अपनी कार से उतरकर उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो डेड मैन डेविड को अपनी तरफ आता देख उस बॉक्स में वापस चला जाता है। अब डेविड उसके पास जाता है और उसे पकड़कर कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम जिंदा हो और अब बस कर दो मेरे साथ प्रैंक करना, जिस पर वो डेड मैन कुछ नहीं कहता और डेविड ये देखकर बहुत परेशान होता है और वो एक चेन सॉ से उसके दोनों पैर काट देता है ताकि वो चल ना सके। फिर जब डेविड अपने ऑफिस जाता है तो उसकी हालत देखकर हमें ऐसा लगता है कि जैसे वो अपना मेंटल बैलेंस खो रहा है और उसका गेटअप पूरा बिगड़ा हुआ था। उसके क्लोथ और नेक पर खून लगा हुआ था, जिसे देखकर उसका बॉस बहुत गुस्सा हो जाता है और उससे कहता है कि क्या हाल बनाया हुआ है, ये कोई तरीका है ऑफिस आने का। अब यहाँ डेविड भी अपने बॉस से आर्ग्यू करने लगता है, जिसकी वजह से उसका बॉस उसे जॉब से निकाल देता है। इसके बाद डेविड घर आ जाता है, जहां उसके घर आने से पहले वो कंस्ट्रक्शन वर्कर आ चुका था क्योंकि उसने सब कुछ देख लिया होता है। अब जैसे ही डेविड वहां पहुंचता है, कंस्ट्रक्टर पुलिस को कॉल करने लगता है, लेकिन इससे पहले वो पुलिस को कॉल करता, डेविड उसके सर पे हिट करके उसे बेहोश कर देता है और उसे तब तक मारता रहता है जब तक वो मर नहीं जाता। इसके बाद डेविड उसकी डेड बॉडी को रैप करके उसे बेसमेंट में ले जाता है और खुद को मिरर में देख के कहता है कि मैंने बहुत गलत किया, लेकिन इस बार भी उसकी नेगेटिव साइड उसे कहती है कि नहीं, तुमने बिल्कुल ठीक किया, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा होता है कि जैसे वो कंस्ट्रक्टर उसके पैसे चुराने आया था और उसे उसने मारकर बहुत सही किया। और इसके बाद वो सो जाता है। डेविड का फ्रेंड भी उसे बहुत बार कॉल करता है लेकिन वो उसका कॉल नहीं उठाता। अब नेक्स्ट डे उसका अलार्म बजता है और तब डेविड जाकर रिकॉर्डिंग्स देखने लगता है और फिर उसे वही डेडमैन किचन में दिखाई देता है, जिसे देखकर डेविड अपना बेसबॉल बैट लेकर नीचे जाता है, लेकिन वहां पर डेविड का फ्रेंड होता है क्योंकि वो डेविड से मिलने आया था। अब डेविड उसे डेडमैन समझकर उस पर अचानक से अटैक करता है और उसे बैट से मारने लगता है। इसके बाद वो ड्रिल मशीन से उसकी दोनों आंखें निकाल देता है और उसे भी रैप करके बेसमेंट में ले जाता है। अब डेविड को बार बार यही फिक्र होती है कि कोई उसके पैसों को चुरा ना ले, इसलिए वो उन पैसों को बॉक्स से निकालकर वापस घर ले आता है। फिर उसकी ऐसी हालत देखकर हमें ये लगता है कि जैसे डेविड अपना मेंटल बैलेंस धीरे धीरे खो रहा है। इसके बाद डेविड उन पैसों के साथ अजीब से बिहेव करता है, जैसे कि वो जिंदा इंसान हो। वो उनसे बात करता है, गेम्स खेलता है, उसके साथ टीवी भी देखता है और उन पैसों को लेकर सो भी जाता है। फिर एक दिन उसके डोर पर जेसिका का फ्रेंड आता है और उसे देखकर डेविड उससे सोचता है कि शायद वो उसके पैसे चुराने आया हो, इसलिए वो उसे भी बेड से मारकर बेहोश कर देता है और उसे भी रैप करके बेसमेंट में ले आता है। लेकिन इस बार वो एक जिंदा आदमी को रैप कर रहा होता है। कुछ देर बाद वहाँ जेसिका आ जाती है और क्योंकि वो उसकी बेटी होती है, डेविड उसे नहीं मारता, लेकिन वो उसे भी बेसमेंट में ले जाता है, जहाँ वो उससे कहता है कि तुम्हारा फ्रेंड यहाँ पर है, जिस पर जेसिका वहाँ पहुंचकर अपने फ्रेंड को देखती है और हैरान हो जाती है। लेकिन तभी डेविड उसे भी बैट से मारकर बेहोश कर देता है और उसे वहाँ बंद कर देता है। फिर वो उसे पूछता है कि बताओ बाकी लोग कब आ रहे हैं यहाँ, जिस पर जेसिका उसकी बातों को समझ नहीं पाती। अब डेविड उसे वहाँ छोड़कर ऊपर आ जाता है और पूरी तरह से ड्रेसअप होकर खुद को मिरर में देखता है और सोचता है कि ये सब उन पैसों की वजह से हो रहा है, इसलिए वो उन पैसों को जला देगा। लेकिन जब वो उन पैसों को जलाने वाला होता है तो वो ऐसा नहीं कर पाता क्योंकि ये पैसे उसके लिए सब कुछ थे। इसके बाद उसे एक आइडिया आता है और वो उन पैसों को लेकर अपने backyard में जाता है और उन सारे पैसों को उस बॉक्स में रखता है और फिर खुद भी उस बॉक्स में जिंदा दफन हो जाता है। अब यहाँ हमें पता लगता है कि वो डेड मैन भी पैसों की लालच की वजह से सेम ऐसे ही उसने भी किया होगा और उसे भी इस तरह पैसे मिले होंगे। उसे भी इसी तरह उन पैसों को खोने का डर होगा और यही वजह रही होगी कि उसने अपनी फैमिली को भी मार दिया होगा, क्योंकि जो डेड बॉडीज हमने बेसमेंट में देखी थी वो इस बूढ़े आदमी की फैमिली की ही थी। इसके बाद वो खुद भी इस तरह से बॉक्स में दफन हो गया होगा, सेम डेविड जैसे। दूसरी तरफ जेसिका का फ्रेंड भी तड़प तड़प के मर जाता है और जेसिका भी वहाँ लटकी हुई थी और एक दिन वो भी वहाँ ऐसे ही मर जाएगी। अब यहाँ से आप अंदाजा लगा लें कि पैसों से प्यार करना और उसकी लालच करना क्या होता है। और इसी के साथ मूवी एंड हो जाती है।